दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर दोस्तों, साउथ अफ्रीकी कप्तान फाफ डु प्लेसिस ने दिया बड़ा बयान, कहा काश रोहित शर्मा अगर हमारे टीम में होते तो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि साउथ अफ्रीका के कप्तान फाफ डु प्लेसिस ने रोहित शर्मा को लेकर क्या बड़ा बयान दिया है, क्या दिल छू लेने वाली बात कही है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा को टॉप क्लास बल्लेबाज मानते हो, विश्व का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज मानते हो, तो इस वीडियो को अभी के अभी एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ 1000 लाइक का है, तो दोस्तों रोहित शर्मा को सपोर्ट करें, एक लाइक जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला खेला गया और यह टेस्ट मुकाबला भारतीय टीम ने 203 रन के बड़े अंतर से अपने नाम कर लिया। दोस्तों, बता दें कि इस मुकाबले में भारतीय टीम ने पहले पारी में 502 रन बनाए थे और पारी को घोषित भी कर दिया था। और वहीं पर दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका की टीम ने पहली पारी में 431 रन बनाकर ऑल आउट हो गए। दोस्तों, दूसरी पारी में भारतीय टीम ने चार विकेट के नुकसान पर 323 रन बनाए और पारी को घोषित कर दिया। वहीं पर दोस्तों, जवाब में दक्षिण अफ्रीका के टीम को तीन सौ पचानवे रनों का लक्ष्य मिला था। हालाँकि वह एक सौ इक्यानवे रन बनाकर ही ऑल आउट हो गई और यहां पर टीम इंडिया ने ऐतिहासिक जीत दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ यहां पर मिली। दोस्तों, भारत ने दक्षिण अफ्रीका को 203 रनों के बड़े अंतर से हरा दिया। इसी के साथ दोस्तों, भारतीय टीम ने तीन टेस्ट मैचों की सीरीज में एक जीरो से बढ़त बना ली है। अब दोस्तों, भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच 10 अक्टूबर से दूसरा टेस्ट मुकाबला खेला जाएगा। दोस्तों, पहले टेस्ट मुकाबले में भारतीय टीम की तरफ से हिटमैन रोहित शर्मा ने बहुत शानदार और धमाकेदार प्रदर्शन किया। उन्होंने पहली एवं दूसरी पारी में भी शतक लगाया। पहली पारी में रोहित शर्मा ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए एक सौ छिहत्तर रन बनाए, तो वहीं पर दोस्तों दूसरी पारी में 127 रन बनाकर आउट हो गए। दोस्तों, भारत की तरफ से पहले पारी में मयंक अग्रवाल ने दोहरा शतक लगाया, उन्होंने 215 रन बनाकर आउट हो गए थे। दोस्तों, अब इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों साउथ अफ्रीकी की कप्तान साउथ अफ्रीका की टीम हारने के बाद कप्तान फाफ डु प्लेसिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोहित शर्मा को लेकर बड़ा बयान दिया है। जी हां दोस्तों, फाफ डु प्लेसिस ने कहा कि रोहित शर्मा ने पहले टेस्ट में जो भी प्रदर्शन किया है उसके बाद मेरे पास कोई शब्द नहीं है कि मैं उन्हें क्या कहूँ। भारतीय टीम खुशनसीब है कि जो रोहित जैसे खिलाड़ी उन्हें मिले हैं और काश हमारे टीम में रोहित शर्मा होते तो आज का यह मुकाबला हम जीत पाते।
रोहित शर्मा मेरे पसंदीदा बल्लेबाज हैं और अब मुझे वह काफ़ी पसंद आने लगे हैं। और पहले विराट कोहली मुझे पसंद आने आते थे, लेकिन अब रोहित शर्मा मुझे पसंदीदा बल्लेबाज बन गए हैं। तो दोस्तों, ऐसे में कप्तान फाफ डु प्लेसिस ने यहाँ पर साफ-साफ कह दिया है कि अब उन्हें रोहित शर्मा पसंद आने लगे हैं, ना कि विराट कोहली। ऐसे में दोस्तों, आप सभी की महत्वपूर्ण राय क्या है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। दोस्तों, आपको इन दोनों में से कौन सा बल्लेबाज पसंद आता है, उसका जवाब भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। दोस्तों, रोहित शर्मा और विराट कोहली में से किसी एक बल्लेबाज का नाम कमेंट में ज़रूर लिखें। और दोस्तों, रोहित शर्मा के लिए इस वीडियो को अभी के अभी फौरन एक लाइक ज़रूर करें और दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन मतलब कि घंटे वाले आइकन को भी ज़रूर दबाएं। दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों चेतेश्वर पुजारा ने किया बड़ा खुलासा, रोहित शर्मा को लेकर कही दिल छू लेने वाली बात। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि बेहतरीन बल्लेबाज चेतेश्वर पुजारा ने दुनिया के सबसे बेहतरीन ओपनिंग बल्लेबाज रोहित शर्मा को लेकर क्या दिल छू लेने वाली बात कही है, क्या हैरान कर देने वाली बात कही है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप भी जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले अगर आप भी रोहित शर्मा को एक खतरनाक बल्लेबाज मानते हो, दुनिया का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज मानते हो, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ 1000 लाइक का है, तो आपका एक लाइक ज़रूर करें और रोहित शर्मा को सपोर्ट करें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला टेस्ट मुकाबला विशाखापट्टनम के मैदान पर खेला जा रहा है। इस टेस्ट मैच के चौथे दिन भारतीय टीम ने दक्षिण अफ्रीका के ऊपर अपनी पकड़ मजबूत बना ली है। दोस्तों, पहले पारी के आधार पर टीम इंडिया को इकहत्तर रनों की बढ़त हासिल थी। दोस्तों, जिसके बाद दूसरी पारी में भारत की तरफ से बल्लेबाजी करने उतरे रोहित शर्मा ने एक सौ उनपचास गेंदों में एक सौ सत्ताईस रनों की धमाकेदार पारी खेली, जिसके बदौलत भारतीय टीम ने दूसरे पारी में 323 रन बनाकर पारी को घोषित कर दिया। और दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका को टेस्ट मैच जीतने के लिए दोस्तों तीन सौ पचानवे रनों का लक्ष्य मिला, जिसके जवाब में चौथे दिन का खेल खत्म होने पर दक्षिण अफ्रीका के टीम का स्कोर एक विकेट के नुकसान पर 11 रन था। ऐसे में दोस्तों, आप सभी को बता दें कि रोहित शर्मा के अलावा दूसरे पारी में रोहित शर्मा ने भी इक्यासी रनों की खूबसूरत पारी खेली, जिसमें उन्होंने तेज तर्रार बल्लेबाजी का नमूना पेश करते हुए दो छक्के और तेरह चौके लगाए। आपको बता दें कि दूसरे पारी में 50 से अधिक रन बनाकर रोहित शर्मा ने एक शानदार रिकॉर्ड अपने नाम किया है।
दरअसल दोस्तों, वह एक ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने भारत की धरती पर लगातार सात पारियों में 50 से अधिक का स्कोर किया है। वह घरेलू धरती पर खेलते हुए टेस्ट मैचों में पिछले सात पारियों में 50 से कम रन पर आउट नहीं हुए हैं। ऐसे में दोस्तों, चौथे दिन का खेल खत्म होने के बाद चेतेश्वर पुजारा ने स्टार स्पोर्ट्स के प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोहित शर्मा को लेकर बड़ा खुलासा किया है। रोहित शर्मा को लेकर बड़ा बयान दिया है। रोहित शर्मा को लेकर दिल छू लेने वाली बात कही है। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, पुजारा ने कहा कि रोहित शर्मा विश्व के सबसे शानदार खिलाड़ी हैं और यह बात तो मुझे पहले से ही पता थी। आज जो भी मैंने रोहित शर्मा के साथ साझेदारी बनाई थी, वह मेरे लिए काफ़ी मददगार पारी थी और इसीलिए मैं आज अच्छी तरह से रन बना पाया हूँ। दोस्तों, रोहित शर्मा का इस बेहतरीन तरीके से रोहित शर्मा के फ़ैन हो चुके हैं चेतेश्वर पुजारा और उन्होंने आगे भी कहा कि आज मुझे अनुभव हुआ कि रोहित शर्मा किस लेवल के खिलाड़ी हैं। उनकी किसी से तुलना नहीं की जा सकती, चाहे वह फिर विराट कोहली क्यों ना हो। वर्ल्ड के बेस्ट बैट्समैन हैं हिटमैन रोहित शर्मा। ऐसे में दोस्तों, पुजारा ने यहाँ पर अपनी जबान खोल दी है और रोहित शर्मा को लेकर तारीफों के पुल बाँध लिए हैं। ऐसे में दोस्तों, रोहित शर्मा को लेकर आप सभी की महत्वपूर्ण राय क्या है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि चेतेश्वर पुजारा ने भी कहा कि विराट कोहली से बेहतरीन बल्लेबाज रोहित शर्मा है। ऐसे में दोस्तों आप सभी से हम भी एक सवाल पूछते हैं कि क्या रोहित शर्मा सच में विराट कोहली से बेहतरीन बल्लेबाज हैं? उसका जवाब भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो रोहित शर्मा के लिए अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों इस वक्त की बेहद बड़ी खबर दोस्तों, क्विंटन डी कॉक ने किया बड़ा खुलासा, रोहित शर्मा को लेकर कही हैरान कर देने वाली बात। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे YouTube चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि साउथ अफ्रीका के तूफानी बल्लेबाज क्विंटन डी कॉक ने रोहित शर्मा को लेकर क्या बड़ी हैरान कर देने वाली बात कही है और क्या बड़ा खुलासा किया है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा को एक ख़तरनाक बल्लेबाज मानते हो, विश्व का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज मानते हो, तो इस वीडियो को अभी के अभी एक लाइक ज़रूर करें और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला टेस्ट मुकाबला विशाखापट्टनम के मैदान में खेला जा रहा है।
इस टेस्ट मैच के दूसरे दिन दक्षिण अफ्रीका का स्कोर तीन विकेट के नुकसान पर उनचालीस रन था। उसके बाद तीसरे दिन के खेल में दक्षिण अफ्रीका की टीम टीम के शानदार बल्लेबाज ने खेल दिखाया। जी हाँ दोस्तों, अब उनकी टीम मजबूत स्थिति में पहुंच चुकी है। तीसरे दिन के खेल में दक्षिण अफ्रीका के टीम की तरफ से डीन एल्गर ने 160 रन की महत्वपूर्ण पारी खेली, तो वहीं पर दोस्तों दूसरी तरफ से क्विंटन डिकॉक ने 111 रनों की धमाकेदार पारी खेली और तीसरे दिन के खेल समाप्ति पर दक्षिण अफ्रीका की टीम का स्कोर आठ विकेट के।